देश भर के नेता कोई हो, महिला पर टीका टिप्पणी नहीं करना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। samajwadi party के नेता और सांसद Azam Khan एक बयान देकर के फंस गए। दरअसल उन्होंने sheohar से बीजेपी की सांसद Rama Devi पर बयान दे डाला था। उस बयान के बाद से सदन में तो काफ़ी विवाद हुआ ही, उसके बाद अब बिहार विधान परिषद में भी इसको लेकर के Rabri Devi ने जवाब दिया है। उन्होंने मीडिया से बातचीत में ये साफ-साफ कहा है कि किसी भी तरह की टिप्पणी जो खास करके महिलाओं पर की जाती है वो गलत है और उससे बचना चाहिए। सुनिए Rabri Devi ने क्या कुछ कहा है।
उस पर टिप्पणी की एक महिला पर, वो चेयर में थी, तो इसको क्या कहेंगे कि आजम
आप ही एक महिला हैं। बस आगे मैडम। आगे मैडम थोड़ा आगे।
देखिए,
Azam Khan कभी हेमा मालिनी पर टिप्पणी।
आगे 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 आगे।
देश भर के नेता कोई हो, महिला पर टीका टिप्पणी नहीं करना। देश भर के नेता कोई हो, महिला पर टीका टिप्पणी नहीं करना।
तो आपने सुन लिया, Rabri Devi कह रही कि महिलाओं पर किसी भी तरह की टीका टिप्पणी नहीं होनी चाहिए। आपको बता दें कि आखिर मामला पूरा है क्या। तो ट्रिपल तलाक के मुद्दे पर Lok Sabha में बहस चल रही थी, चर्चा हो रही थी। इस दौरान बीजेपी की सांसद Rama Devi पर samajwadi party के सांसद Azam Khan ने विवादित टिप्पणी कर दी। ये मामला थमने का नाम नहीं ले रहा था। इस मामले पर शुक्रवार को भी Lok Sabha में सांसदों ने जमकर हंगामा किया और सदन में Azam Khan को निलंबित करने की मांग की। सांसदों की इन मांगों को और शोर शराबों के बीच स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि पहले सभी दलों के नेताओं की इस मुद्दे पर बैठक बुलाई जाए और उसके बाद कोई फैसला लिया जाए। Lok Sabha में केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि Azam Khan का या तो माफ़ी मांगनी चाहिए या उन्हें सदन से निलंबित किया जाना चाहिए। तो वहीं Lok Sabha सदस्य Azam Khan के आचरण पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कहा कि यह पुरुषों समेत सभी सांसदों पर धब्बा है। इस मामले पर खुद Rama Devi ने Azam Khan से माफ़ी की मांग की थी। Rama Devi ने कहा कि Azam Khan ने कभी भी महिलाओं का सम्मान नहीं किया। उन्होंने कहा कि हम सभी को पता है कि आजम ने jaya prada जी के बारे में क्या बोला था। उन्हें Lok Sabha में रहने का कोई अधिकार नहीं है। मैं स्पीकर से उन्हें हटाने की मांग करूंगी। Azam Khan को माफ़ी मांगनी चाहिए। जाहिर सी बात है कि Lok Sabha में ट्रिपल तलाक के मुद्दे पर चर्चा हो रही थी। उस दौरान Azam Khan ने Rama Devi पर बयान दिया, जिसके बाद विवाद शुरू हो गया। उस दौरान भी काफ़ी कुछ बवाल हुआ। गुरुवार का दिन था और Lok Sabha में चर्चा चल रही थी। आज शुक्रवार के दिन भी ज़बरदस्त इस बारे में बवाल हुआ और निलंबित करने की बात Azam Khan को सामने आ रही है। तमाम सांसद और नेता जो कि वहां पर सदस्य हैं Lok Sabha के, जो मौजूद थे, वो साफ-साफ कह रहे हैं कि Azam Khan को माफ़ी मांगनी चाहिए और उन्हें सदन से निलंबित कर देना चाहिए। आप Live Cities के साथ बने रहिए। इस खबर पर और भी क्या कुछ अपडेट आती है हम आपको लगातार देते रहेंगे। हमारे यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए live cities dot in पर जाएं। धन्यवाद।